दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए मटका बॉलीवुड यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस घंटे को ताकि आपको मिल सके बॉलीवुड से जुड़ी हर खबर सबसे पहले।
दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको अभिनेता अक्षय कुमार की 18 मई 2001 में रिलीज हुई फ़िल्म एक रिश्ता और हिमांशु मलिक की 13 जुलाई 2001 में रिलीज हुई फ़िल्म तुम बिन के बॉक्स ऑफ़िस कलेक्शन के बारे में बताएँगे। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं तुम बिन फ़िल्म के बारे में। दोस्तों, अगर हम तुम बिन फ़िल्म की बात करें तो ये फ़िल्म 2001 में रिलीज़ हुई थी और ये एक हिंदी ड्रामा रोमांस से भरपूर फ़िल्म थी। इस फ़िल्म को अनुभव सिन्हा ने डायरेक्ट किया था। इस फ़िल्म में हिमांशु मलिक, प्रियांशु चटर्जी और संदाली सिन्हा थे। अगर हम इस फ़िल्म के total world wide box office collection की बात करें तो 10 करोड़ रुपए था। इस फ़िल्म ने इंडिया में तकरीबन साढ़े पाँच करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफ़िस कलेक्शन किया था और तुम बिन फ़िल्म को बनाने में साढ़े तीन करोड़ रुपए खर्च हुए थे और ये फ़िल्म एवरेज साबित हुई थी। तो चलिए दोस्तों, अब आपको बताते हैं एक रिश्ता फ़िल्म के बारे में। दोस्तों, अगर हम एक रिश्ता फ़िल्म की बात करें तो ये फ़िल्म भी 2001 में रिलीज़ हुई थी और ये एक ड्रामा रोमांस से भरपूर फ़िल्म थी। इस फ़िल्म को सुनील दर्शन ने डायरेक्ट किया था। इस फ़िल्म में अक्षय कुमार, अमिताभ बच्चन और करिश्मा कपूर थे। अगर हम इस फ़िल्म के total world wide box office collection की बात करें तो 32 करोड़ रुपए था। इस फ़िल्म ने इंडिया में तकरीबन 16 करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफ़िस कलेक्शन किया था और एक रिश्ता फ़िल्म को बनाने में 12 करोड़ रुपए खर्च हुए थे और ये भी एक एवरेज फ़िल्म साबित हुई थी। तो दोस्तों, आपको इन दोनों फ़िल्मों में कौन सी फ़िल्म ज़्यादा पसंद आई थी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं फिर मिलूँगा आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you.